दोस्तों, दुबलापन होना और शरीर कमज़ोर होना एक बहुत बड़ी समस्या है और यह न केवल छोटी मोटी बीमारियों को बल्कि आपके आत्मविश्वास में भी कमी लाती है। हालांकि अधिक वजन होना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, लेकिन फिट रहने के लिए मैं कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिन्हें आप घर बैठे आराम से फॉलो कर सकते हैं और अपना वजन बढ़ा सकते हैं। ये जो weight gain tips हैं ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, जिन्हें आप अपनी डेली रूटीन में शामिल करके अपने बॉडी को एक मस्कुलर रूप दे सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे बारे में भी जान लीजिए। मैं हूं आपका family doctor doctor Ashok Kumar Singh और यहां बातें होती हैं हेल्थ और फिटनेस की। दोस्तों, weight gain करने के लिए मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई है, उसमें मैंने आपको बताया था कि क्या खाना चाहिए जिससे आपका वेट बढ़ सकता है। लेकिन इस वीडियो में कुछ और टिप्स बता रहा हूं, जैसे कि आपको सुबह सुबह रेगुलर एक्सरसाइज करनी है, क्योंकि बॉडी बिल्डिंग और वजन बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप सुबह जल्दी उठें और जल्दी उठने के बाद कम से कम आधा घंटे से लेके एक घंटे तक एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज करने के जो शरीर की पुरानी कोशिकाएं होती हैं वो टूटने लगती हैं और इसके साथ भी जो नई कोशिकाएं होती हैं वो दुगनी तेजी से बनती हैं। ऐसा करने से आपका वजन बहुत तेजी से बढ़ेगा और बॉडी भी आपकी मस्कुलर होगी। इसलिए सुबह सुबह कम से कम आधा घंटे से लेके एक घंटे तक एक्सरसाइज जरूर से करें। नेक्स्ट है हाई कैलोरी फूड का सेवन। आपको मस्कुलर बॉडी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आपको हाई कैलोरी फूड का सेवन करना है। और हाई कैलोरी फूड का सेवन करने का मतलब केवल यह है कि जितना आप खर्च करते हो उससे ज़्यादा आपको खाना है, जिससे आपकी जो वजन की प्रक्रिया वो बहुत तेज़ी से बढ़ती है। और वजन बढ़ाने के लिए जो हाई कैलोरी फूड है वो कौन-कौन से हैं, जैसे आप मीट का सेवन कर सकते हैं, फिश का सेवन कर सकते हैं, दूध का सेवन कर सकते हैं। यदि आप शाकाहारी हैं तो स्वीट पोटैटो का आप सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा, जिसमें हाई कैलोरी होती है और आपका वजन भी बहुत तेज़ी से बढ़ता है। नेक्स्ट है कार्ब्स और फैट का सेवन। बॉडी बिल्डर्स और विशेषज्ञों की माने तो वो बताते हैं कि कम से कम दिन में तीन बार कार्ब्स और फैट का इस्तेमाल हमें करना चाहिए। इससे पर्याप्त मात्रा में कैलोरी हमारे शरीर को मिलने के साथ साथ जो शरीर की जो कोशिकाएं हैं जो पुरानी हो रही होती हैं वो नई बनने लगती हैं और इसका असर हमारी बॉडी बिल्डिंग पर और नई कोशिकाओं के बनने पर पड़ता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप ओट्स का सेवन ज़्यादा करें, केला खाएं, ब्लूबेरी खाएं और सेब का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा कार्ब्स होता है और फैट होता है, जिससे कि आपका वजन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। नेक्स्ट है वेट लिफ्टिंग। इसके जरिए न केवल आपके शरीर की जो चर्बी है वो बेहतरीन टोन देने में उसकी मदद मिलती है, बल्कि अनावश्यक रूप से जो फैट बढ़ाने वाले, वजन बढ़ाने वाले जोखिम है उनको भी कम किया जा सकता है। इसलिए कम से कम तीन से चार बार वेट लिफ्टिंग एक सप्ताह में जरूर से करनी चाहिए। और नेक्स्ट है खाने खाने से पहले पानी बिल्कुल ना पिएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो पानी पीने के साथ जो आपकी भूख है वो मिट जाती है, जिससे आप बेहतर डाइट नहीं ले पाएंगे।
इसका सीधा असर आपको कैलोरी पर पड़ता है, जिससे आपकी कैलोरी कम मिलेगी और आपका वजन कम बढ़ेगा। इसलिए खाना खाने के लगभग आधे घंटे से एक घंटे बाद पानी पीने की आदत डालें। इससे आपका डाइजेशन भी सही रहता है और आपको भूख भी अच्छी लगती है। नेक्स्ट, तली भुनी चीज़ों का सेवन बिल्कुल ना करें, क्योंकि वजन बढ़ाने के लिए आप जिन तली भुनी चीज़ों का सेवन करते हैं उससे आपकी शरीर की जो पाचन शक्ति है उस पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इससे आपके जो खाने को पचाने के लिए ज़्यादा कैलोरी की जरूरत पड़ती है, जिससे कि आपकी फिटनेस पर बहुत बुरा असर पड़ता है, जो कि आपके वजन बढ़ाने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत कर सकता है। तो ये सब कुछ आसान से हेल्दी टिप्स थे जिनका पालन करके आप अपने वेट को गेन कर सकते हैं। इससे पहली वीडियो मैंने आपको जो बताया था उसमें बताया था कि खाने पीने से आप अपना weight gain कैसे कर सकते हैं। इसका लिंक आपको ये ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। बाकी जो मैं उसका डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।